आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पत्ता गोभी का एकदम अनोखा और यूनिक नाश्ता। गारंटी है फ्रेंड्स, आज से पहले आपने कभी भी इस नाश्ते को ट्राई नहीं किया होगा। खाने में इतना ज़्यादा ज़बरदस्त है कि आप एक बार नहीं, रोज़ाना बार बार इसको बनाना पसंद करेंगे। बहुत ही अच्छी लगेगी रेसिपी। तो चलिए देरी किस बात की, शुरू करते हैं आज का वीडियो।
हाय एवरीवन, मैं हूं रक्षा और आप देख रहे हैं Raksha ki Rasoi. आज आपकी रक्षा फिर से हाजिर है आपके लिए एक नई रेसिपी के साथ। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
पत्ता गोभी के इस स्नैक्स को बनाने के लिए सबसे पहले हमें साबुत पत्ता गोभी लेना होगा, यानी कि कटा हुआ नहीं होना चाहिए, पूरा साबुत होना चाहिए। तो सबसे पहले ऊपर के जो पत्ते थे थोड़ा बहुत गंदे से होते हैं ना, वो उनको हमने अलग निकाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से इसके एक एक पत्ते को निकालेंगे। बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं, तो कोई टेंशन की बात नहीं है। बिल्कुल हल्के हाथों से निकालिएगा, जल्दबाजी मत करिएगा, तो बिल्कुल साबुत पत्ते निकलेंगे, कटेंगे फटेंगे नहीं। तो आप देख सकते हैं कितने आसानी से सभी पत्ते अलग होते जा रहे हैं और मैंने ऑलमोस्ट पूरे ही पत्ता गोभी के पत्तों को अलग साबुत निकाल लिया है। ये देखिए। अब चूंकि हम जो नाश्ता बना रहे हैं उसमें हमें इन पत्तों को रोल करना पड़ेगा, तो ये टूट जाएंगे। तो इसके पीछे जो थोड़ा सा मोटा सा हिस्सा दिख रहा है ना, इस हिस्से को हम पीलर की या फिर चाकू की हेल्प से थोड़ा सा अलग कर देते। तो बहुत ज़्यादा अलग नहीं करना है, बिल्कुल हल्का हल्का सा हम इसको लेवल पर लाएंगे। तो इसी तरह से हम सभी पत्तों के मोटे हिस्से को हटा लेते हैं। अब ये पत्ते जो हैं बिल्कुल रेडी हो चुके हैं, साबुत ही हैं, तो इनको हम अलग साइड में रख देते हैं। अब आखिरी में छोटा सा पत्ता गोभी, यानी कि जो अंदर का पार्ट था वो बचा था, ये पत्ते बहुत छोटे हो जाते तो मैंने इसके रोल के लिए साबुत नहीं निकाला है। तो हम क्या करेंगे, इसको हम फाइनली चॉप कर लेंगे। इसका इस्तेमाल हम करेंगे, इसको फेंकेंगे नहीं। आप चाहे तो इसके भी साबुत पत्ते निकाल करके छोटे छोटे रोल्स स्नैक्स तैयार कर सकते थे, लेकिन मैं इसके बारीक बारीक पत्ते कट कर लूँगी और इसका इस्तेमाल आगे रेसिपी में ही करूँगी। तो ऊपर के बड़े पत्तों को हमने अलग कर लिया है, अंदर के पार्ट को चॉप कर लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। अब यहाँ पर हमने एक कढ़ाई ले ली है, इसमें पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। पानी हल्का सा गर्म हो चुका है, बहुत ज़्यादा नहीं, बस हल्का ही गर्म हो जाए तो आप पत्ते डालना इसमें शुरू कर दीजिएगा। आप भगोना भी ले सकते हैं। तो हम एक एक करके सारे साबुत पत्तों को कढ़ाई में डाल देंगे। अब हम गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे ताकि जल्दी से पानी गर्म हो जाए और एक चमचे की मदद से हल्का हल्का सा इसको दबाते जाएंगे ताकि ये पानी में डूब जाए। जैसे जैसे ये गर्म पानी में डूबेंगे एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे। तो इन्हें हमें बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है, बस हम 2 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर अच्छे से उबलने देते हैं। इतने में ही ये सारे पत्ते एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे और कुक भी हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं हाई फ्लेम पर हमने इनको बॉयल कर लिया है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और सारे पत्ते बहुत ही सॉफ्ट हो चुके हैं। तो बस एक एक करके इन सभी पत्तों को हम अलग प्लेट में निकालते जाएंगे। तो बिल्कुल साबुत ही होने चाहिए, टूटने नहीं चाहिए। तो देखिए कितने ही सॉफ्ट हो चुके हैं।
अब इन सभी पत्तों को हम अलग रख देते हैं। अब फटाफट से हम मज़ेदार चटपटी सी फिलिंग बना करके तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हमने वापस से एक कढ़ाई ले ली है, इसमें हम 1 चम्मच तेल डालेंगे। तेल को गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो चुका है, इसमें हम थोड़ी सी सौंफ डाल देते हैं, आधा चम्मच के करीब सफ़ेद तिल डालेंगे और थोड़े से हम जीरा डाल देंगे। साथ ही में हम डाल देते हैं बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हल्का सा हम मिर्च को फ्राई करेंगे और अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन और साथ ही में बारीक कटा हुआ अदरक। इनको हम हल्का सा सुनहरा होने तक भून लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे प्याज। मीडियम साइज़ की प्याज को हमने बारीक काट लिया था। प्याज को हल्का सा सुनहरा होने तक भूनेंगे। प्याज का कलर देख सकते हैं सुनहरा हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़े साइज का टमाटर, जिसको हमने बारीक बारीक काट लिया है। टमाटर को अच्छे से हम मिक्सअप करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर और फ्लेवर के लिए इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच भर करके पाव भाजी मसाला। इससे हमारी फिलिंग बहुत चटपटी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। फ्लेम हम बिल्कुल लो कर लेंगे ताकि मसाले जले ना। अच्छे से मिक्स करेंगे टमाटर के साथ। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और साथ में हमने जो पत्ता गोभी फाइनली चॉप करके रखा हुआ था ना, पत्ता गोभी को भी हम डाल देंगे। इससे हमारी फिलिंग बहुत ही हेल्दी, सब्जियों से भरपूर बनेगी और टेस्ट की तो क्या बात करूं। साथ ही में हम थोड़ा सा हरी मटर भी मैंने ली है यहाँ पर फ्रेश वाली, तो मटर भी हम इसमें डाल देते हैं। अगर आपके पास गाजर है तो वो भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अब बस हम इसको क्या करेंगे, एक लिड से कवर कर देंगे और 2-3 मिनट तक लो फ्लेम पर अच्छे से पकने देंगे, जब तक कि मटर बढ़िया गल नहीं जाती। हमने 2-3 मिनट तक इसको पका लिया है। तो चलिए हम चेक कर लेते हैं मटर अच्छे से गली या नहीं, क्योंकि जो शिमला मिर्च और कैबेज है वो तो बहुत जल्दी पक जाता है, लेकिन मटर को थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो हम चेक करेंगे तो देखिए मटर बहुत अच्छे से गल चुकी है। तो बस अब हम इसमें डालेंगे एक बड़े साइज़ का मैश किया हुआ उबला आलू। अब आलू को भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा बड़े बड़े टुकड़े हैं तो मैं स्पैचुला से इसको दबाती जा रही हूँ ताकि अच्छे से मैश हो जाए। तो इसे हमें हाई फ्लेम पर अच्छे से कलाते हुए पकाना है। तो लीजिए हमारी आलू की और सब्जियों से भरपूर बढ़िया चटपटी सी फिलिंग बन करके बिल्कुल रेडी है। ये इतनी टेस्टी लगती है कि आप इसको सूखा खा करके देखेंगे ना तो आप सच में कहेंगे कि पूरी फिलिंग ही खा जाऊं। फिलहाल हमें फिलिंग नहीं खानी है, हम आगे का स्नैक्स बनाने वाले हैं जो कि बहुत ही हेल्दी और बहुत ही यूनिक होने वाला है। तो चलिए अब हम इस फिलिंग को अलग एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो फिलिंग रेडी है, इसको हम साइड में रख देंगे जब तक हम अपनी एक तैयारी और कर लेते हैं।
यहाँ पर हमने एक मिक्सिंग बोल लिया है, इसमें हम डालेंगे 1 कप बेसन, थोड़ी सी इसमें हम कलर के लिए हल्दी डाल देते हैं और साथ में हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका गाढ़ा सा घोल बना करके रेडी कर लेंगे। बैटर बन करके बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ, वरना जो स्नैक्स है वो बिगड़ भी सकता है। तो बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए बेसन की कंसिस्टेंसी। देखिए मैं गिरा रही हूँ तो किस तरह से फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में है और नीचे हल्के हल्के से रिबन्स बन रहे हैं। उल्टा करके हम कोट करेंगे तो एक मोटी सी लेयर चढ़ रही है जो कि ज्यों के त्यों है, खाली नहीं हो रही है। तो बस इस तरह से आपको बेसन का घोल तैयार करना है। सब कुछ रेडी हो चुका है, पत्ते भी ठंडे हो चुके हैं। तो चलिए फटाफट से हम इसके रोल तैयार कर लेते हैं। तो आज का हम जो स्नैक्स बनाने वाले हैं ये है cabbage पोटैटो रोल। तो एक पत्ते को हम उठाएंगे, आप कैसे भी इसको उल्टा सीधा रख सकते हैं क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट हो चुके हैं। तो बस अब हमने जो अपनी फिलिंग बना करके रखी हुई थी, इस फिलिंग को हम स्पून की हेल्प से लेंगे और इसके किनारे पर रखेंगे। ध्यान से देख लीजिए किस तरह से बनाने हैं। अब बस इसको किनारे को उठा करके हम हल्का सा रोल करेंगे, एक बार हम फोल्ड करेंगे और ये जो किनारे के पत्ते हैं ना, इसको हम अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे ताकि इसका साइज़ बिल्कुल परफेक्ट आए। और बस इसको हम रोल कर देते हैं। तो ये हमारा पत्ता गोभी का रोल बन करके तैयार है। मैं आपको एक रोल और बना करके दिखाती हूँ, ध्यान से देख लीजिएगा। एक पत्ता लेंगे और इसके किनारे पर हम फिलिंग को रखेंगे। एक चम्मच या थोड़ा बहुत ज़्यादा कम अपने हिसाब से आप फिलिंग भर सकते हैं। अब हम इसको किनारे से हल्का सा रोल करेंगे, बस एक बार हम रोल करेंगे। फिर जो किनारे का एरिया है पत्ते का, इनको हम अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और वापस से हम इसको रोल कर देते हैं। बहुत ही आसान है इनको रोल बनाना। ये देखिए, तो इस तरह से हम सारे रोल्स बना करके तैयार कर लेते हैं। लीजिए, हमने सभी पत्तों के रोल्स बना करके तैयार कर लिए हैं। अब हम चलते हैं गैस की तरफ इनको बनाने के प्रोसेस में। यहाँ पर हमने एक पैन रखा है जिसमें हमने सरसों का तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल आप कोई भी ले सकते हैं। तेल को हम चेक कर लेंगे, हीट अच्छी खासी आ रही है, तेल बढ़िया गर्म हो चुका है। बैटर भी हमारा बिल्कुल रेडी है। तो चलिए अब हम इसको बनाते हैं। तो हम एक एक रोल को उठाते जाएंगे और बेसन में अच्छे से कोट करेंगे। तो किनारे पर भी आपको बढ़िया से कोट कर लेना है और इस रोल को हम तेल में डालते जाएंगे। तो एक बार में पैन में जितने आसानी से रोल बन जाए उतने ही डालिएगा, ज़बरदस्ती के मत भरिएगा वरना सेकने में दिक्कत हो जाती है। तो देखिए हम बेसन में कोट करते जा रहे हैं घुमाते हुए और उसके किनारे पर भी अच्छे से हम बेसन से कोट कर रहे हैं और बस इसको हम तेल में ट्रांसफ़र करते जाएंगे। अब हम इनको हाई फ्लेम पर अच्छे से सेकेंगे। ये पत्ते इतने पतले होते हैं और ऊपर से हमने इनको हल्का सा उबाला भी था, जिसकी वजह से इनको बिल्कुल भी ज़्यादा टाइमिंग नहीं लगती है। लगभग 2 मिनट ही हुए हैं और नीचे की तरफ ये काफ़ी अच्छे से सिक चुके हैं। तो इनको हम किसी चमचे की या टोंग की हेल्प से पलट लेते हैं।
अब हम इनको नीचे की तरफ भी अच्छे से सिकने देंगे। 1 मिनट में ये नीचे की तरफ भी सिक गए हैं, तो मैं इनको पलट करके दिखा देती हूँ। ये देखिए कितने बढ़िया तरीके से दोनों तरफ से ये सिक चुके हैं। तो अब हम इनको निकाल लेते हैं। देखने में बहुत ही यमी लग रहे हैं, बाहर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से बढ़िया चटाकेदार मसालेदार फिलिंग भरी हुई है इनके अंदर। तो बहुत ही यूनिक नाश्ता है, इसको हमने नाम दिया है cabbage potato rolls. तो इनको हम निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम अपना सेकंड बैच भी बना करके रेडी कर लेते हैं। इनको भी हमने मीडियम टू हाई फ्लेम पर बढ़िया से तल लिया है दोनों तरफ से। तो बस अब हमारा स्नैक्स बिल्कुल रेडी है। तो चलिए इसकी हम प्लेटिंग कर लेते हैं। लीजिए तैयार है गर्मा गर्म cabbage potato rolls. बाहर से क्रिस्पी, बीच में नरम नरम और अंदर मसालेदार चटपटी सी फिलिंग। इसको आप टोमेटो केचप के साथ या फिर आप चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। इतने टेस्टी लगते हैं कि एक बार खाने के बाद ऐसा लगता है बस इसको रोज़ रोज़ बना करके खाएं। मुझे और सभी को बहुत अच्छे लगे तो मैं आपको तोड़ करके भी दिखा देती हूँ। ये देखिए कितने बढ़िया बने। तो भाई मुझसे तो कंट्रोल नहीं हो रहा है, मैंने साथ में टोमेटो केचप ले लिया है, तो इसके साथ मैं आपको टेस्ट करके भी बताती हूँ। वाह, बहुत बहुत टेस्टी बने हैं फ्रेंड्स। I hope आपको आज की ये cabbage potato rolls की रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं अपने अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।